तो दोस्तो दस पारालाइट को जलने के बाद आप लोग लुक देख सकते हैं कितना खतरनाक लग रहा दोस्तो तो हलो दोस्तों स्वागत है आप लोगों को एक और नए वीडियो में तो दोस्तों हम इस वीडियो में बाइसन कंपनी का पारलाइट अन्बोक्सिंग करने वाले हैं जो पारलाइट साथ ही बॉल का LED पारलाइट है और इस पारलाइट के बारे में फुल ड्यूटियल आप लोगों को देंगे और वीडियो के लास्ट में इस पारलाइट का प्राइज भी बताएंगे कि ये पारलाइट हम कितने उमंगा हैं और इस लाइट को बार कर भी देखेंगे कि इतना लाइट देता है तो वीडियो सुरू करने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सस्क्राइब नहीं कियें तो चैनल को सस्क्राइब करकर आउल पर प्रेस कर लें ताकि जब भी मैं कोई ऐसा वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोग के पास पहुंचे ताकि इस परकार का वीडियो सबसे पहले आप लोग देख सके हैं अगर आप लोग के मन में sound system से लेकर कोई भी सवाल है तो आप हमें comment करकर नीचे पूछ सकते हैं यहां तो आप हमें instagram पर message कर सकते हैं instagram का id का link नीचे deception में दिया हुआ है तो चलिए वीडियो को बिनादेर की होए शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पस आप लोग देख सकते हैं कि Bison Company का एक पेटी हम लोग Paralite मंगा हैं इसमें टोटल 10 पिस Paralite है दोस्तों और यह Bison Company का Paralite काफी बढ़िया है और नीचे यहाँ पस आप लोग देख सकते हैं कि 60 LED Paralite यहाँ पस लिखा भी है तो चलिए सबसे पहले इस Bokks को खोल कर देखते हैं कि इसमें कैसा Paralite लिकलता है और आप लोग इस Bokks का Packing देख सकते हैं दोस्तों कैसा Packing किया हुआ है तो पहले Bokks को खोल लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पस देख सकते हैं हमने Paralite का Bokks खोल लिया है और इसमें देख सकते हैं पारलाइट कैसे पैकिंग किया हुआ था तो ये कख करकर इस पारलाइट को इस बॉक्स में से निकाल लेते हैं तो बॉक्स में से सारा पारलाइट को लिकाल कर यहां पस हम लोग सर्या कर रख दिये हैं अभी एक पारलाइट को खोल कर देखते हैं कि इस पारलाइट में क्या क्या निकलता है तो यहां पस देख सकते हैं कि एक पारलाइट को हमने खोल लिया है और यहां पस देख सकते हैं इसका पैकिंग कैसा है चीमकिल उपर से है तो दोस्तो इस पारलाइट के साथ दो नेट दिया हुआ है और इस बॉक्स में भी कुछ है और यहाँ पस देख सकते है पारलाइट खुलने के बाद कैसा दिख रहा है और यह दोस्तो काफी बढ़िया पारलाइट है यहाँ पस देख सकते हैं काफी बढ़िया लग रहा है देखने में अब हम इस पारलाइट के डिबे में देखते हैं कि पारलाइट के साथ इस डिबे में क्या क्या दिया है तो दोस्तों इस डिबे में से देख सकते हैं एक कागत निकला है जो इसका बील है और इसमें से कुछ नहीं निकला है दोस्तों और दो अस्टेंट निकला है दो वापस देख सकते हैं दोनों अस्टेंट रखा हुआ है अब हम इस एक पारलाइट को बार कर देखते हैं कि एक पारलाइट कितना रौसनी देता है और एक पारलाइट बारने के बाद हम दसो पार पर लाड को में और स्टाइड को फिट कर लेते हैं और हम फिर इस पार लाड को बाहर कर देखेंगे तो दोस्तों ये पायर लाइट अब फिट हो चुका इसका स्टेंड भी कस दिये हैं अब इसका तार खोल लेते हैं और इसका लुक दिखाते हैं आप लोगों को ये पायर लाइट कैसा लग रहा है यहां पस देख सकते हैं लाइट का ये पलक है और काफी बढ़िया ये पलक है आप लोगों को पीछे का लुक दिखाते हैं लाइट का क्या क्या दिया है इसमें देख सकते हैं दोस्तों पीछे में एक दूसरे पारलाइट से कनेक्ट करने का यहां पस देया हुआ है तो अब उसके जुन अंगे बौड को चालू करकर पारलाइट को चेक करेंगे यहाँ पास तो बोर्ड में लाइन आ चुकल है और पालाइट को बहुत देखते है औरि यहाँ पस देख सकते हैंấu आप लोगों को दिखाएते हैं खोपार में कितना लाइट दे रहा है पारालैट को तो चेक कर लिए दोस्तो तो अब दसो पारलाइट को एक साथ बार कर देखते हैं कि 10 पारलाइट एक साथ बरने के बाद कितना लाइट देता है तो सबसे पहले दोस्तो हम 10 पारलाइट को बॉक्स में से निकाल लेते हैं तो यहाँ पस देख सकते हैं दोस्तो सारा पारलाइट को निकाल ली हैं अब इसे बार कर देखते हैं कि ये कितना लाइट देता है तो सबसे पहले दोस्तो एक कर कर इस पारलाइट को बॉर्ड में कनेक्सन कर लेते हैं और यहाँ पास नीती से जो एक पारलाइट का कनेक्शन दे दिया है और एक पारलाइट यहाँ पास बढ़ चुका है दोस्तों और अब हम देखते हैं एकक करकर सारे पारलाइट का कनेक्शन कर लेते हैं सारी घलियां तेरी जगमगा दूँगा मैं हर सुभात तेरी खुद को बना दूँगा मैं और यहां पस आप लोग देख सकते हैं कि सारा पारालाइट बर चुका है दोस्तों काफी बढ़ियां लग रहा है सारा पारालाइट बर चुका है तो और काफी जादा लाइट ये पारा लाइट दे रहा है दोस्तों क्यूंकि यहाँ पस दस पारा लाइट बहर चुका है तो काफी लाइट दे रहा है तो इस वीडियो में इतना ही मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में